पिछले तीन वर्षों से सरकार यही गुणगान कर रही है कि प्रदेश में भाजपा सरकार भ्रष्टाचार मुक्त और जनता हितैषी है, लेकिन सरकार इसके विपरीत कार्य कर रही है और अपने चहितों को फ़ायदा पहुँचाया जा रहा है। ये आरोप शिमला शहरी कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष जितेंद्र चौधरी ने शिमला स्थित कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन में पत्रकार वार्ता के दौरान लगाए। चौधरी ने कहा कि भाजपा के एक मनोनीत पार्षद द्वारा अवैध कब्जे का मामला सामने आया था, जिसको लेकर राकेश कुमार ने मुख्यमंत्री को 28 फरवरी 2020 को एक पत्र भी लिखा था, जिसके बाद शहरी विकास विभाग को भी इसकी एक प्रति भेजी गई और जाँच भी हुई। इस मामले की जाँच निदेशक शहरी विकास विभाग ने की, जिसमें मनोनीत पार्षद दोषी भी पाए गए। चौधरी ने कहा कि हैरानी की बात यह है कि एमसी एक्ट के अनुसार इन पार्षद को अयोग्य करार दिया जाना था, लेकिन ये बात समझ से परे है कि इसकी रिपोर्ट अभी तक क्यों नहीं दी गई। उन्होंने कहा कि आखिर किसके दबाव में अभी तक इस मनोनीत पार्षद को अयोग्य नहीं माना गया। उन्होंने कहा कि यदि सरकार इस मामले में 10 दिनों के भीतर कोई सकारात्मक फैसला नहीं लेती है तो मजबूरन उच्च न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाना पड़ेगा।
ये ऑलरेडी डायरेक्टर यूडी ने उनकी डिस्क्वालिफिकेशन के ऑर्डर निकाल दिए हैं और सेक्रेटरी यूडी के पास पिछले चार महीने से पड़े हैं, पाँच महीने से वो किस लिए इसको दबाया जा रहा है, किसके प्रेशर में दबाया जा रहा है, अब ये देखने वाली बात है। और हमारी सरकार से निवेदन है, माननीय सीएम साहब से निवेदन है कि वो इस पे कार्रवाई करें, क्योंकि 28 दो 2020 को श्री राकेश जी ने सीएम साहब को एक लेटर लिखा था और कंप्लेंट की थी। उसके तहत 11 तीन 2020 को सेक्रेटरी यूडी ने एक नोटिफिकेशन की थी, जिसमें ये जो पार्षद हैं, नॉमिनेट पार्षद, इनके खिलाफ जो कंप्लेंट्स आई थी, डायरेक्टर यूडी को इंक्वायरी ऑफिसर बना के इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए कहा गया था। डायरेक्टर यूडी ने 3 नवंबर 2020 को इसके रिगार्डिंग जो इंक्वायरी थी, इंक्वायरी के रिगार्डिंग जो है 3 नवंबर को एक ऑर्डर निकाल दिया और वो कॉपी जो है वो भेज दी गई सेक्रेटरी यूडी को, और उसमें जो इन पे आरोप लगाए गए थे वो सही पाए गए और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन एक्ट की धारा आठ तीन आठ दो आर के तहत इनको डिस्क्वालीफाई करने के लिए वो जो है ऑर्डर की कॉपी सेक्रेटरी यूडी को भेज दी गई कि इस पे जो है जो भी कार्रवाई बनती है, आगामी कार्रवाई वो की जाए। पर ये बड़ी दुखद बात है, पिछले चार पाँच महीने से इस पे कोई कार्रवाई नहीं हुई है और हमारे माननीय सीएम साहब से, सरकार से निवेदन रहेगा कि इसमें कार्रवाई करें, अदरवाइज जो है हमें माननीय उच्च न्यायालय का जो है दरवाज़ा खटकाना पड़ेगा।
वहीं हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय से सेवानिवृत्त शिकायतकर्ता राकेश कुमार ने इस पूरे मामले पर प्रकाश डाला और प्रदेश सरकार से निष्पक्ष जाँच की मांग उठाई है।
देखिए इंक्रोचमेंट की प्रोसीडिंग तो इसके पास 2017 से चली पंद्रह से चली हुई है। परंतु जो जो इसने जो गवर्नमेंट लैंड पर है वो 2017 में डिटेक्ट हुई थी मेरी कंप्लेंट पर। और उसके बाद इसकी आज तक प्रोसीडिंग पेंडिंग है। और उसी के बिना पर मैंने 28 दो 2020 को माननीय मुख्यमंत्री जी को एक कंप्लेंट दायर की थी कि आठ सेक्शन में ये इसकी नॉमिनेशन खारिज की जाए। अब स्टेटस ये है कि उसके बाद और भी इसके फॉल्स एफिडेविट के डॉक्यूमेंट्स भी दिए तो उन्होंने इंक्वायरी ऑफिसर ने ये लास्ट में ऑपरेटिव पोर्शन में लिखा है कि इसकी जो धारा आठ के आर के तहत इसका नॉमिनेशन खारिज करना चाहिए। हाँ जी हाँ जी शपथ पत्र में बिल्कुल उसमें कुछ नहीं लिखा। दैट वो जो एक दो तीन सीरियल है वो खाली रखा है। बल्कि शपथ पत्र में अब ये जो है जो देता है उस पर जिम्मेवारी होती है कि वो कोई भी चीज़ को छुपा। हाँ जी, मैंने इन्फॉर्मेशन सताईस एक दो हज़ार बीस को इक्कीस को मांगी तो मुझे ये कह दिया गया कि अभी तक जो है इंक्वायरी चली हुई है और जबकि नवंबर महीने में उनके पास इंक्वायरी रिपोर्ट पहुंच गई थी।